हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के बस यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ पदों पर बातचीत करेंगे इस वीडियो में। काफ़ी दिनों से आप लोगों के बीच में इन सभी तथ्यों को लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत नहीं हो रहा था, क्योंकि जब कोर्ट कचहरी वाली बात शुरू हो जाती है तो तमाम तरीके के अड़चने शुरू हो जाती हैं, प्रश्न चिन्ह लगना स्टार्ट हो जाता है। और वैसे ही आपको पिछले दो तीन दिनों से लगातार जो चीज़ें हैं वो देखने और सुनने को मिल रही होंगी। इसके पूर्व अपडेट में आप लोगों से मैंने बातचीत की थी कि नेक्स्ट डेट दो फरवरी लगी है, उसके पहले ही अलग से, क्योंकि देखिए कई प्रकार के अंतर्मन में प्रश्न उठते हैं लोगों के और कई प्रकार के अभ्यर्थी भी हैं जो ये भी सोचते हैं कि अपना हो या न हो, दूसरे का नहीं होने देंगे। और ये बात कोई भी भर्ती प्रक्रिया हो या समाज हो या आप व्यक्तिगत तौर पर कार्य कर रहे हैं तो आप ये सारी चीज़ें फेस करते होंगे, वो अक्षरशः यहाँ पर लागू हो रही है। स्टार्टिंग में ही बता दूँ, उनहत्तर हज़ार भर्ती के तीनों चरणों में इकतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार पाँच सौ और छाछठ छियानवे, इनको किसी प्रकार की कोई भी परेशानी नहीं है। लेकिन बात उठी है तो कई प्रकार के प्रश्न भी उठे हैं हाईकोर्ट रूम में। शिक्षक भर्ती की सीटों को लेकर फंसा है चयन, अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर रोक। हाईकोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि आप उनहत्तर हज़ार में अलग से अड़सठ सौ पद नहीं भर सकते हैं, इसका जवाब देना होगा। किस प्रकार से आप कह रहे हैं अलग से अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की जो लिस्ट निकाली गई है उनको अलग से विज्ञापन जारी करके और उनको ये संदेश अवश्य दें कि किस प्रकार से आपका चयन होगा अथवा किस प्रकार से कोर्ट प्रश्न चिन्ह लगा रही है, तो हम नए तरीके से आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को समाधान प्रस्तुत करेंगे। ऐसी तमाम बातें यहाँ पर रखी गई हैं। तो चलिए सारे अपडेट को क्लियरफाई करते हैं और कुछ व्यक्तिगत तौर पर आपको सुझाव भी देने की कोशिश करूंगा इन सभी चीज़ों के बीचों में। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर स्पष्ट है, आरक्षित वर्ग के अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर लगी है अंतरिम रोक। ये सभी जानते हैं, मोटे-मोटे टैगलाइन पर निकालने की आवश्यकता नहीं है। सहायक शिक्षक भर्ती उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बाद बिना विज्ञापन कैसे की जा रही है अड़सठ सौ पदों पर भर्ती, ये सबसे बड़ी बात है। और विज्ञापन बिना निकाले किस प्रकार से ये कार्य को आगे बढ़ा रहे हैं, ये सबसे बड़ा बात है। और शुरू किया था विरोध। गौरतलब है कि सहायक शिक्षक भर्ती के उनहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती के लिए एक दिसंबर 2018 को विज्ञापन जारी किया गया था। इस भर्ती प्रक्रिया के पूर्ण होने के बाद आरक्षित श्रेणी के तमाम अभ्यर्थियों ने विरोध शुरू कर दिया था। उनका कहना था कि उन्हें मिले अंक समान श्रेणी के कट ऑफ से अधिक थे, लेकिन उनका चयन न करते हुए कम अंक पाने वाले अभ्यर्थियों का चयन कर लिया गया है। ये तमाम आरक्षित वर्ग की के अभ्यर्थियों की मन की बात थी और जो स्पष्ट तरीके से उन्होंने रखी थी बिना किसी रोक टोक के विगत डेढ़ वर्षों का संघर्ष उन्होंने किया था और जिसका नतीजा था अड़सठ सौ पदों पर उनका चयन। इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 के तहत अतिरिक्त अड़सठ सौ अभ्यर्थियों को नियुक्ति दिए जाने के राज्य सरकार के फैसले पर अंतरिम रोक लगा दी है। कोर्ट ने कहा कि उनहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती के लिए एक दिसंबर 2018 का जो विज्ञापन जारी किया था, उस जारी विज्ञापन से अधिक एक भी पद पर बिना विज्ञापन प्रकाशित किए भर्ती न की जाए। यह आदेश जस्टिस राजन राय की एकल पीठ ने भारती पटेल व पाँच अन्य भर्तियों की याचिका पर पारित किया है। राज्य सरकार तय करे कि इस मामले में क्या करना है, क्योंकि ये स्थिति उसी ने पैदा की है। किंतु ये स्पष्ट है कि उक्त विज्ञापन के क्रम में उनहत्तर हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों की नियुक्ति नहीं की जा सकती है और मामले की अग्रिम जो अगली सुनवाई है वह 18 फरवरी 2022 को निर्गत की है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि सरकार की तरफ से इसके बचाव में क्या-क्या बातें कही गई हैं कि जो महाधिवक्ता राघवेंद्र सिंह हैं, उनका कहना था कि सरकार ने मामले पर फिर से विचार करने के बाद अड़सठ सौ अभ्यर्थियों के नाम वाली एक अतिरिक्त नई चयन सूची जारी करने का निर्णय लिया है, जो आरक्षित श्रेणी के लिए ही है। पाँच जनवरी व पच्चीस जनवरी को जारी नई चयन सूची के अभ्यर्थियों ने अनारक्षित श्रेणी के कट ऑफ से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। हालाँकि कोर्ट ने जब सवाल किया कि जब उनहत्तर हज़ार पदों पर पूर्व में भर्ती की जा चुकी है तो अड़सठ सौ अभ्यर्थियों को किस पद पर नियुक्ति दी जाएगी, तो महाधिवक्ता कोर्ट को संतुष्ट नहीं कर सके। वहीं नई सूची में चयनित कुछ अभ्यर्थियों की तरफ से दलील दी गई कि अधिक अंक अर्जित करने के कारण नई सूची के अभ्यर्थियों को नियुक्ति दी जानी चाहिए व उनके स्थान पर पहले से नियुक्त पाए अभ्यर्थियों को हटा दिया जाना चाहिए। ये अड़सठ सौ आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों का कहना है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो यहाँ पर यही है कि सरकार इन अड़सठ सौ अभ्यर्थियों को जो आरक्षित श्रेणी में टॉप मोस्ट पर हैं, उनकी अलग से सूची जारी की गई है, उनको किस तरीके से समायोजित करती है, किस प्रकार से उनको पद निर्धारित करती है। तो शिक्षक भर्ती के पदों को लेकर यही पद ही सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अब अंतिम सूची की थी जारी, विभाग ने पह-, पहले इसे ये कहकर दरकिनार किया था कि दोनों की अर्हता, उत्तीर्ण प्रतिशत, दावेदारों की संख्या आदि में अंतर है, इसलिए यह करना संभव नहीं है। और दिसंबर माह में मामला तूल पकड़ने पर विभाग ने चयन में विसंगति होना स्वीकार किया और 5 जनवरी को अड़सठ सौ आरक्षित अभ्यर्थियों की अनंतिम चयन सूची जारी कर दी। अब तैयारी थी कि अब अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती के रिक्त पदों पर नव चयनित अड़सठ सौ को तैनाती दी जाए, साथ ही शेष रिक्त पदों पर नया विज्ञापन निकाला जाए। ज्ञात हो कि विश्व शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने कहा था कि जिनका चयन विसंगति की वजह से नहीं हो सका उन अभ्यर्थियों को नियुक्ति देंगे और सत्रह हजार पदों पर नई भर्ती निकालेंगे। तो भैया जो ये सत्रह हजार पदों पर आप नई भर्ती निकालेंगे अलग से देखिए, कोर्ट का एकदम स्पष्ट कहना है कि आप नई भर्ती प्रक्रिया जो है वो नया विज्ञापन जारी करिए, उसके तहत आप आगे कार्य करिए, किसी को कोई भी समस्या नहीं है किस प्रकार से आप कार्य करेंगे, एकदम स्पष्ट बात है यहाँ पर। अब इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये सरकार और विभाग ये तय करे, तय मानक क्या उनका है, किस तरीके से इन आरक्षित श्रेणी के जो अभ्यर्थी हैं अड़सठ सौ, जो जिनको पहले ही चयनित कर देना चाहिए था, उनकी क्षति ना हो किसी प्रकार से और उनको वहाँ पर नियुक्ति दी जाए। सत्रह हज़ार आपके पास पद हैं, नए पद आप इसमें सृजित करिए और इनका पैमाना तय करिए कि पिछली भर्ती प्रक्रिया में ये आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी रह गए थे, इनके लिए अलग से हम पैमाना एक जारी करें। देखिए, विभाग है और सरकार है, वो किसी प्रकार का भी कार्य आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए या कोई भी श्रेणी हो, यहाँ पर आरक्षित की बात हो रही है तो इसलिए आरक्षित वर्ड यूज़ कर रहा हूँ मैं, आप उसके प्रति कार्य कर सकते हैं। अब बेसिक शिक्षा विभाग लंबे समय से मांग खारिज कर रहा था कि उनहत्तर हज़ार भर्ती लिखित परीक्षा में सफल होने वालों को अड़सठ पाँच सौ शिक्षक भर्ती के पदों पर नियुक्ति मिले। अब सबसे महत्वपूर्ण बात है कि किस प्रकार से इनका आप चयन करेंगे, ये इम्पोर्टेंट बात है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में लगभग सभी पदों के सापेक्ष हो चुका है चयन। अड़सठ पाँच सौ भर्ती के रिक्त पदों पर नियुक्ति देने पर अभी आ, कोर्ट की रोक लग गई है। देखिए, कोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि अभी ये मामला कोर्ट के अधीन है। तीस तैंतीस बनाम चालीस पैंतालीस वाला जो केस चल रहा है अभी उसमें कोई भी डिक्लेरेशन नहीं हुआ है। तो वो जो रिमेनिंग सीट है वो अड़सठ सौ अड़सठ हज़ार पाँच सौ की आप उसको छेड़ नहीं सकते हैं। अब आप अलग से बता रहे हैं कि सत्रह हज़ार पद आपके पास है, तो भाई इसका ही आप एक निष्कर्ष निकालिए कि किस प्रकार से इन आरक्षित अभ्यर्थियों को, देखिए मानसिक अवसाद वो पिछले डेढ़ वर्षों से झेल रहे हैं, तो अब ऐसा कार्य उनके कुछ साथियों की वजह से जो प्रश्न चिन्ह उठा हुआ है, हालांकि मैं उस पर जाऊंगा नहीं क्योंकि राजनीति से मैं बहुत दूर रहता हूँ, किस प्रकार से कार्य हुआ, क्या हुआ, कौन कोर्ट गया, डजेंट मैटर, मुझसे उससे नहीं मतलब है। सरकार इनके साथ खड़ी हो, कदम से कदम के साथ, विभाग इनके साथ खड़ा हो, क्योंकि इनकी अनदेखी हुई है और इनको चयन चयनित करना चाहिए, इनको एक एक सीट दे देनी चाहिए, स्पष्ट बात है। अब किस प्रकार से करेगा, विज्ञापन जारी करेगा, क्या-क्या नियमावली उसमें वो लगाएंगे, वो विभाग की टेंशन है, वो सरकार की टेंशन है, वो समझे, न कि अभ्यर्थियों की टेंशन है, न कि अभ्यर्थियों को टेंशन देना जायज़ है। आप अपने व्यक्तिगत सुझाव ज़रूर कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। बाकी मित्रों, बीच-बीच में आप लोगों के समक्ष आता रहता हूँ, हालांकि अब लगातार आने की कोशिश करूँगा और उम्मीद यही है कि आप सभी अड़सठ सौ अभ्यर्थियों को, मैं बार-बार आरक्षित वर्ग यूज़ नहीं करता हूँ, अड़सठ सौ अभ्यर्थी जो चयनित हैं उनको नियुक्ति दिलाने के लिए लगातार आप सभी के साथ कदम से कदम मिलाकर मैं आगे बढ़ता रहूँगा। बाकी के लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए और जो भी आपके व्यक्तिगत प्रश्न हो, क्योंकि एक तय समय पर उनहत्तर शिक्षक भर्ती ऐसी शामिल हुई है कि एक लंबा अंतराल हो चुका है। एक बार नियुक्ति आपकी प्रक्रिया स्टार्ट होती है, फिर उसके बाद प्रश्न चिन्ह, कोर्ट इतना कोर्ट कोर्ट खेलने वाले इतना आसान कार्य हो गया है कि वो ये नहीं देते हैं व्यक्ति को तो हमारा नुकसान हो रहा है तो बाकी के अड़सठ सौ लोगों का फ़ायदा हो, मुझे उससे लेना देना नहीं है, मेरा नुकसान होगा तो मैं जाऊंगा कोर्ट। ये एकदम स्पष्ट बात है, हर कोई यही करता है, यही हो रहा है, इसकी वजह से सबको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो उम्मीद यही है कि लगातार हम लोग बात उठाते रहेंगे और आप सभी एकजुट होकर अपनी मांग को लगातार रखते रहिए, क्योंकि चुनाव का समय है, ट्रेंड कराते रहिए सारी चीज़ें एकजुटता के साथ, हम सभी मिलकर ये कार्य करते रहेंगे। बाकी के लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए। Best of luck, thank you so much.